truecaller पर हम जैसे ही अपना अकाउंट बनाते हैं वैसे ही truecaller पर हमारा फ़ोन नंबर, नाम, कॉन्टैक्ट नंबर, सारी की सारी इंफॉर्मेशन truecaller के डेटाबेस सर्वर पर जाकर स्टोर हो जाती है, जिससे कि जब भी हम अपने नंबर से किसी को कॉल लगाते हैं, अगर उसने अपने मोबाइल में truecaller इंस्टॉल्ड कर रखा है तो उसको हमारा नाम शो होता है। ऐसे में अगर आप चाहते हो कि जिसको भी आप अपने नंबर से कॉल लगाओ उसको आपका रियल नाम पता ना चले, तो आप चाहो तो truecaller पर अपना नाम चेंज कर सकते हो। जो भी आप truecaller पर अपना नाम रखना चाहते हो, वो चाहे आपका रियल नाम हो या फिर फेक नाम हो, truecaller पर आप चेंज कर सकते हो। truecaller पर अपना नाम कैसे चेंज किया जाता है ये जानने के लिए चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। truecaller पर अपना नाम चेंज करने से पहले आप ये जान लीजिए कि truecaller पर ज़्यादातर नंबर पर दो तरह के नाम शो होते हैं। जैसे कि मैंने ये नंबर truecaller पर सर्च किया तो यहाँ पर मेरे सामने दो नाम शो हो रहे हैं। यहाँ पर ये जो सबसे ऊपर पहला वाला नाम देख रहे हो, ये नंबर के ओनर द्वारा truecaller पर अकाउंट बनाते समय डला हुआ होता है। लेकिन ये जो आप ब्रैकेट में नाम लिखा हुआ देख रहे हो, ये truecaller की तरफ से truecaller के सर्वर से दिखाया जाता है, जो कि काफ़ी हद तक रियल नाम होता है। इनमें से पहले वाला नाम तो आप आसानी से चेंज कर सकते हो, लेकिन ये जो ब्रैकेट में नाम लिखा हुआ है इसे चेंज करना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि ये जो truecaller की तरफ से कुछ इस तरह फाइंड कर कर दिखाया जाता है। जैसे कि मान लो आपका नंबर आपके फैमिली, फ्रेंड या कई सारे लोगों के मोबाइल में आपके रियल नाम से आपका नंबर सेव है। अब उनमें से कुछ लोग अपने मोबाइल में truecaller इंस्टॉल्ड करके अपना अकाउंट बनाते हैं। truecaller उनके सभी नंबर का एक्सेस ले लेता है जिनमें आपका नंबर रियल नाम से सेव होता है। इसी तरह और 5-6 लोग truecaller पर अपना अकाउंट बनाते हैं, अगर उनके मोबाइल में भी आपका नंबर उसी सेम नाम से, रियल नाम से सेव होता है, तो truecaller बस यहीं पर समझ जाता है कि इस नंबर के ओनर का रियल नाम क्या है। क्योंकि जब truecaller को कई सारे मोबाइल में सेम नंबर सेम नाम से सेव होता है तो truecaller बस उस नंबर के ओनर का रियल नाम समझ जाता है और फिर truecaller उस नंबर को उसी नाम से शो कराने लग जाता है जो ज़्यादातर लोगों के मोबाइल में सेम नाम से सेम नंबर सेव होता है। चलिए अब देख लेते हैं कि truecaller पर आप अपना नाम कैसे चेंज कर सकते हो। truecaller पर अपना नाम चेंज करने के लिए आप truecaller की होम स्क्रीन पर आ जाएंगे। यहाँ सबसे ऊपर आपको 3 डॉट शो हो रहे होंगे, इस पर क्लिक करेंगे तो काफ़ी सारे ऑप्शन निकल कर आ जाएंगे। इनमें सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जनरल, साउंड, ऐप लैंग्वेज काफ़ी सारे ऑप्शन निकल कर आ जाएंगे। अब सबसे नीचे आप स्क्रॉल कर कर आओगे तो आपको प्राइवेसी सेंटर नाम से एक ऑप्शन दिख रहा होगा। प्राइवेसी सेंटर ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो फिर से आपके सामने कई सारे ऑप्शन निकल कर आ जाएंगे। अब जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल कर कर आओगे तो यहाँ पर आपको एक option restrict processing my data option लिखा हुआ दिख रहा होगा। बस आपको रेस्ट्रिक्ट प्रोसेसिंग my data इस ऑप्शन पर क्लिक करके जैसे ही आप यस पर क्लिक करोगे तो आप truecaller से ऑटोमेटिकली ही इस तरह से लॉग आउट हो जाओगे। देखिए यहाँ पर हमारे सामने फिर से truecaller account बनाने का ऑप्शन आ चुका है। truecaller से इस तरह लॉग आउट होने के बाद आपको फिर से अपने उस नंबर से अकाउंट नहीं बनाना है। इतना करने के बाद भी आपका truecaller name change नहीं हुआ होगा, क्योंकि अभी तो आपने truecaller name change किया ही नहीं है। पहले आपको truecaller से अपने नंबर के डाटा को पूरी तरह से डिलीट करवाना है, उसके बाद आपको अपने उसी सेम नंबर से दोबारा truecaller account अपने मनपसंद के नेम से बना लेना है। जो भी आप नाम रखना चाहते हो आपका वही नेम truecaller पर शो होने लग जाएगा। इतना करने के बाद अब आपको अपने truecaller number को truecaller के सर्वर से अनलिस्ट कराना होगा, जिसके लिए आप अपने फ़ोन में गूगल को ओपन करके यहाँ सर्च पर क्लिक करके अनलिस्ट truecaller सर्च करेंगे। जैसे ही truecaller अनलिस्ट लिखकर सर्च करोगे तो इस तरह से ये लिंक आ जाएगा, अनलिस्ट फ़ोन नंबर। इस पर क्लिक करोगे तो इस तरह से ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। अब नीचे आप स्क्रॉल करते हुए आओगे तो यहाँ पर आपको no I want to unlist का लिखा हुआ दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने फ़ोन नंबर डालने का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको वो नंबर डालना है जिस पर आपका truecaller account बना हुआ है। नंबर डालने से पहले आपको अपना कंट्री कोड ज़रूर डालना है। जैसे कि हम इंडिया से हैं तो हम यहाँ पर +91 टाइप करेंगे। अगर आपसे प्लस टाइप करना नहीं आ रहा तो आप 0 पे दबाए रखेंगे तो प्लस टाइप हो जाएगा, या फिर आप अपने कीबोर्ड में सिंबल्स में आएंगे तो वहाँ पर भी प्लस आइकन मिल जाएगा। अगर आप किसी दूसरी कंट्री से हैं तो आप अपनी कंट्री कोड डालेंगे, उसके बाद आप अपना फ़ोन नंबर डालेंगे जिसे आप truecaller से अनलिस्ट कराना चाहते हो। फ़ोन नंबर डालने के बाद नीचे I am not a robot वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो ये कैप्चर आ जाएगा, इसको फिल करोगे। इतना करने के बाद आपको नीचे आकर एक रीज़न चूज़ करना है कि किस वजह से आप truecaller से अपना नंबर अनलिस्ट कराना चाहते हो। रीज़न चूज़ करने के बाद सबसे नीचे आपको अनलिस्ट लिखा हुआ दिख रहा होगा, आपको बस इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही अनलिस्ट पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस तरह अनलिस्ट का एक पॉपअप आएगा जिसमें आपको बताया जाएगा कि आपका नंबर 24 घंटे के अंदर अनलिस्ट कर दिया जाएगा। अब 24 से 48 घंटे के बाद आपको फिर से अपने मोबाइल में आकर truecaller को ओपन करना है और यहाँ पर आपको नीचे कंटिन्यू पर क्लिक करके अपने उसी नंबर से अकाउंट बना लेना है जिस नंबर से आपका पहले वाला अकाउंट बना हुआ था। नंबर डालकर नीचे वेरीफाई my number पर क्लिक करना है। कंफर्म पर क्लिक करोगे और नीचे एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करोगे तो आपका ये नंबर वेरीफाई होने लग जाएगा। वेरीफाई होने के बाद इस तरह से truecaller पर आपका अकाउंट बन जाएगा। अब यहाँ पर आपसे क्रिएट your profile में आपका नाम टाइप करने को कहा जा रहा है। टाइप नेम मैनुअली पर क्लिक करके आप truecaller पर जो भी अपना नाम रखना चाहते हो अब न्यू वाला वो आप यहाँ पर टाइप कर दोगे। इसके अलावा आप चाहो तो इस कैमरा आइकन पर क्लिक करके अपनी फ़ोटो भी लगा सकते हो, या फिर ईमेल पर क्लिक करके आप अपनी ईमेल आईडी भी इसमें रजिस्टर करा सकते हो।
इसके बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। मैं इसको स्किप कर देता हूँ। अब आप truecaller पर चेक कीजिए कि आपका truecaller account name change हुआ है या नहीं। मान लो अगर आपका अभी भी नेम चेंज नहीं हुआ है तो आप एक ट्रिक का भी और यूज़ कर सकते हो। जैसे कि मान लो आपके घर पर कई सारे मोबाइल फ़ोन हैं, आपके फ्रेंड के पास भी मोबाइल होगा, आप उनमें अपना नंबर किसी गलत नाम से सेव कीजिए। सभी मोबाइल में truecaller इंस्टॉल करके उनका अकाउंट बनाइए, जिससे कि truecaller उन सभी मोबाइल में कॉन्टैक्ट नंबर की एक्सेस मांगेगा। जिनमें आपका नंबर गलत नाम से सेव होगा तो truecaller आपके नंबर को भी एक्सेस कर लेगा, जिससे कि truecaller आपके नंबर का वही रियल नाम समझेगा। तो इस तरह से आप truecaller पर अपना नाम चेंज कर सकते हो। I hope video काफ़ी पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब।